हे गाइस, हेलो, हाय, सत श्री अकाल, नमस्ते। I hope आप सब लोग ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे। आप सबका हमारे YouTube channel four in one में वेलकम है। और यहाँ पे मैं कर रही हूँ पूजा की तैयारी। मैंने सुबह में ही फूल मंगाए हैं और बनाना भी मंगाया था। और आज मैंने रखा फास्ट, तो बस मैं ये सब पूजा कर लूँगी। और मंदिर मैंने कल ही साफ़ कर दिया था और सुबह में ये जो दिए होते हैं सब क्लीन कर लिए हैं। गाइस, और अभी सुबह के 11 बजे हुए हैं। आज है मंडे, मैंने रखा फास्ट। सुबह का मैंने पूजा वगैरह सब कर लिया है और अभी मैं पानी पीऊँगी और एक कप अपने लिए चाय बनाऊँगी। और हस्बैंड भी चले गए ऑफिस, उनके लिए मैंने लंच बनाया था। आज एक्चुअली मैं बहुत ही जल्दी उठी थी क्योंकि हस्बैंड को भी ऑफिस जाना था। उनका लंच बना के मैंने दे दिया। अभी सिर्फ मुझे बच्चे को नहला के रेडी करना है, उनको भी स्कूल जाना है, तो मैं फटाफट से अपने काम कर लेती हूँ। यहाँ पे बच्चों का लंच हो चुका है रेडी। मैं ये बोतल भी उनका भर के रख दूँगी, वाटर बोतल। और देखिए मेरी किचन की क्या हालत हो रही है। और मैंने चाय बनाया था अपने लिए, बट मुझे पीने का टाइम नहीं मिला। पहले मैंने बच्चों का लंच बॉक्स यहाँ पे रेडी किया है और दोबारा मतलब चाय ठंडा हो गया तो फिर से गर्म करूँगी, फिर अभी मैं अपना चाय पीऊँगी। ऐसे ही होता है, सुबह के काम बहुत सारे रहते हैं जो कि करने इम्पोर्टेंट रहते हैं, इसलिए मेरा चाय भी ठंडा हो गया, मैंने फिर से गर्म किया और मैं अभी इसको पीऊँगी। और बच्चे नहवा दिए थे मैंने, सिर्फ मुझको उन्हें कपड़े पहना के रेडी करना है। पहले मैं यहाँ पे उनका बैग पैक कर लूँगी क्योंकि टाइम टेबल के हिसाब से बुक्स जाती हैं एवरी डे बैग के अंदर। और मैंने यहाँ पे लंच बॉक्स वगैरह भी इनके डाल दिए हैं, रेडी कर दिए हैं सब।
बस मुझे दोनों को अभी यूनिफॉर्म पहना देना है। मैंने कल ही आयरन करके रख दिया था सभी कपड़ों पर जो जो हमें आज पहनने थे, क्योंकि बारिश में अजीब से मतलब एक तो अच्छे से सूखते भी नहीं है, धूप नहीं निकलता है बिल्कुल भी, इसलिए मैंने सब पे आयरन किया था, फिर उसमें से अजीब सा स्मेल नहीं आता है। और यहाँ पे मैं इनको फटाफट से पहना लूँगी और जाने में अभी सिर्फ दस मिनट ही बचा है, तो मैं इतने इतने टाइम से इनको आराम से रेडी भी कर सकती हूँ। देखिए लक्ष्य को कितना वो मस्ती करता है, बहुत मस्ती करता है। अभी मैं उसको इस तरीके से रेडी करके भेजती हूँ और आते समय पूरा भूत बना आता है, शर्ट निकाल लेता है, टाई को निकाल लेता है, पता नहीं वो क्या करता है स्कूल में। हो चुके हैं रेडी, बाहर वेट कर रहे हैं, अभी थोड़ा पाँच मिनट है जाने में। और आज जो मैंने उनके लंच बॉक्स में रखा है, मैंने आलू गोभी का सब्जी बनाया था, वो ही पॉकेट बना के चपाती के अंदर वो रख दिया, वो उन दोनों को काफ़ी पसंद है। और मैं मतलब कोशिश करती हूँ घर का ही लंच देने का उनको, मतलब मैं चपाती ही ज़्यादा उनको खिलाना कोशिश करती हूँ। वैसे तो मतलब बच्चे इनको बाहर का कुछ भी दे दो वो इजीली खा लेते हैं, बट मेरा हमेशा कोशिश ये रहता कि बच्चे लंच हमेशा ही घर का और हेल्दी लेके जाएं। तो ये सब तो मेरा कंप्लीट हो चुका है, मैं भी रेडी हो गई हूँ। फटाफट से मैं उनको छोड़ के आती हूँ। आने के बाद मेरे घर के एक दो काम पड़े हुए हैं जो कि बच्चों के साथ साथ वो नहीं होते। दो दो बच्चों को संभालना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। वैसे भी स्कूल टाइम में सुबह उनका सब मतलब देखो, थोड़ा लेट से उठते हैं, बुर्स वगैरह कराओ, फिर खिलाओ, रेडी करो, भेजो, नहीं। और लक्ष्य का मस्ती आपने देखा, वो कभी सीरियस नहीं रहता है, चौबीस घंटे उसको मस्ती रहता है। तो फटाफट से मैं छोड़ के आती हूँ, आके मिलती हूँ आपसे। और यहाँ पे हो गए दोनों रेडी, फटाफट से बैग पहनेंगे और निकल जाएंगे। अभी ये यहाँ से खुद से बैग पहन लेते हैं, बट इनके बैग बहुत हैवी हैं, स्कूल तक नहीं लेके जाते हैं। अगर ये अपने पापा के साथ जाते हैं तो फिर वो ही दोनों बैग लेके जाते हैं। मैं जा रही हूँ तो मैं इनके दोनों बैग लेके जाती हूँ, क्योंकि बच्चों से नहीं लेके उठता है, बहुत हैवी हो जाता है बैग। और ये है आने के बाद ये कपड़े मैंने कल वॉश करके रखे थे और अभी मतलब सूख चुके हैं। आज बारिश मतलब अभी तक तो नहीं था, बट आप देख रहे होंगे पीछे बादल छाए हुए हैं, तो ये सूख चुके हैं अच्छे से। इनको मैं हटा के यहाँ से और फोल्ड करके रख दूँगी। बस यही है कि सारे दिन का काम चला रहता है, बच्चे भी चले गए तो I thought ये सब काम कर लिया जाए। सारा रूम फैला हुआ है तो मैं सारा सेट कर लूँगी अपना। देखिए डाइनिंग टेबल पे भी पूरा पसारा पड़ा हुआ है, तो ये मैं सब यहाँ से उठा के जगह पे रख दूँगी।
और मैं आई हूँ अभी कपड़े रख के किचन में, ये सब भी मुझको क्लीन कर लेना है। मैं ये सब ऐसे ही छोड़ गई थी क्योंकि बच्चों के साथ ये सब नहीं होता है। मैं कितनी ही कोशिश कर लूँ, कोई ना कोई काम मेरा छूट ही जाता है। तभी बच्चे चले जाते हैं, उसके बाद फिर मैं इजीली अपने काम कर सकती हूँ। और मैंने अभी म्यूजिक लगा के रखा है और मैं अपने काम मतलब एंजॉय करते हुए मैं अपने काम करती हूँ। और मैंने शाम को इन लोगों के लिए आलू के पराठे बनाए थे और अपने लिए आलू का रायता बनाया था, मैं आपके साथ वो भी शेयर करूँगी।
बच्चों को छोड़ के मैं आ चुकी थी स्कूल से काफ़ी टाइम पहले। मैंने थोड़ा आराम किया था, उसके बाद मैं लगी फिर अपने घर के कामों में। मैंने कपड़े जो कि सूखे हुए थे वो सब हटा के फोल्ड कर दिए और आज मैंने अभी कपड़े नहीं धुले, मैं शाम को धुलूँगी। आज सुबह में जो पानी आता बहुत ही कम आया था, तो शाम में दोबारा पानी आएगा तभी मैं अपने सारे कपड़े वॉश करूँगी। और अभी मैंने सारा किचन भी क्लीन कर लिया क्योंकि सुबह खाना वगैरह बनाया था, नाश्ता बनाया था, तो सुबह इतना जल्दी फिर अच्छे से क्लीन अप नहीं हो पाता है किचन का, तो मैंने आफ्टर में अभी किया है। बच्चे भी स्कूल में हैं तो मुझ पर थोड़ा टाइम था, I thought ये सब थोड़ा सा साफ सफाई एक्स्ट्रा हो जाएगा और मैंने बर्तन वगैरह भी सब कर लिए हैं।
और ये टाइम है शाम साढ़े पाँच बजे का। देखिए कितना अच्छा मौसम हो रहा है, बादल छा रहे। मैं एक्चुअली स्कूल जाने ही वाली थी तो बारिश होना स्टार्ट हो गया यहाँ पे। देखिए बट मौसम बहुत सुहाना है, बहुत ही अच्छा लगता है। बहुत ही बारिश होने लगा था, फिर मैं यहाँ पे अम्ब्रेला लेके गई थी और बच्चों के बैग में तो मैंने दोनों के में रेन कोट डाल के ही रखा है, वो उधर से रेन कोट ही पहन के आते हैं। और ये है शाम का टाइम। एक्चुअली तो मैं स्कूल गई थी तभी पटेटो यहाँ पे बॉईल करके गई थी मैं। मैंने चार पटेटो बॉईल किए, दो का तो मैं अपने लिए यहाँ पे रायता बना के रेडी कर लूँगी, फास्ट है मेरा इसलिए तो मैं तो खाना खाऊंगी नहीं, ओनली अपना मैं रायता ही खा लूँगी। और इन लोगों के लिए मुझे बनाने आलू के पराठे, तीनों को बहुत ही अच्छे लगते हैं। मैंने बिना बताए बना दिया, तीनों पूरा मतलब सरप्राइज़ हो गई, उनको बहुत ही अच्छा लगा था। तो ये फॉक की हेल्प से इस तरीके से मैश कर लेना है, बहुत ही गर्म है ये। और ये दही था, मैंने कल ही बना के रख दिया था ये। और इस दही में मैं पानी ऐड नहीं करूँगी, ओनली डायरेक्ट मैं इसमें पटेटो ऐड कर दूँगी। व्रत वाला जो नमक होता है उसमें इसमें वो ऐड करना है। और मैंने काली मिर्च लेकर के कूट लिया है, वो इसमें ऐड कर देना, that's it. तो ये रायता है सादा सिंपल जो मैंने अपने लिए बनाया था फास्ट में, और इसमें दही है तो हेल्थ के लिए भी अच्छा रहेगा, तो मैं सिर्फ यही खाऊंगी।
और यहाँ पे मैंने एक ऑनियन और ग्रीन चिल्ली फाइन चॉप कर लिया है। पटेटो के अंदर मैं ये सब ऐड कर दूँगी। और आज मेरे पास हरा धनिया नहीं है तो मैंने ऐसे ही आलू के पराठे बना के रेडी किए थे। इसको भी मैं इसी तरीके से मैश कर लूँगी। फ़ाइन मैश करना है, वरना तभी आप पराठा बनाओगे तो वो जो गांठें रह जाती हैं आटे के बाहर निकलती हैं और पराठा अच्छा बन के रेडी नहीं होता है। मैं इसमें ऑनियन, ग्रीन चिल्ली और कुछ मसाले इसमें मैं ऐड कर दूँगी। Red chilli powder, salt, basic मसाले घर के जो भी आप डालते हो। मैंने ढेर सारा आमचूर पाउडर ऐड किया है, इससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। और ये बन के रेडी हो गया है। मैंने आटा लगाने के बाद थोड़ी देर रेस्ट पे रखा था। सॉफ्ट आटा मैंने यहाँ पे लगा के रेडी कर लिया है और मैं फटाफट से यहाँ पे पराठे भी बना लूँगी। मेरा ये वीडियो आपको कैसा लगा ये ब्लॉग मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा और अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिएगा। और बहुत ही इजी ये पराठे होते हैं, मिनटों में बन के रेडी हो जाते हैं, बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं, तो आप ज़रूर से बनाइएगा। और ऐसे बारिश के मौसम में बटर के साथ बहुत ही अच्छे लगते हैं। लुक एट दिस, गर्मा गर्म पराठा, ढेर सारा बटर। मेरे बच्चों ने और हस्बैंड ने बहुत इंजॉय किया था, उनको काफ़ी पसंद है ये। आई होप ये रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी। Thank you for watching.